Hello learners, welcome to channel. तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि AKTU के डिफरेंट कोर्सेज में Admission के लिए कौन सी एंट्रेंस एग्जामिनेशन की रैंकिंग आपके पास होनी चाहिए। तो यहाँ पे हम UPCET counseling 2021 यानी कि aktu counseling 2021 की बात कर रहे हैं। तो AKTU में 2021-22 सेशन में Admission के लिए आपके पास कौन सी रैंकिंग होनी चाहिए, किस एंट्रेंस एग्जामिनेशन की रैंकिंग होनी चाहिए, हम बात करेंगे। तो सबसे पहले बीटेक फर्स्ट ईयर, तो बीटेक फर्स्ट ईयर में देखेंगे तो यहाँ पे जेईई मेन 2021 की स्कोर आपके पास रैंकिंग होनी चाहिए। वहीं पे B design, B pharmacy, B H M C T, B F A D, B F A, B voc, B tech biotechnology, B tech agriculture, M B A integrated, M C A, M C A integrated, M tech integrated के फर्स्ट ईयर में Admission के लिए आपके पास UPCET 2021 की रैंकिंग होनी चाहिए। तो UPCET का एग्जामिनेशन 5 और 6 सितंबर को होना है 2021 में, तो आपके पास इसकी रैंकिंग होनी चाहिए। वहीं पे बात करें MBA की, अगर आप MBA फर्स्ट ईयर में Admission चाहते हैं तो आपके पास या तो सीमैट की रैंकिंग हो या फिर UPCET 2021 की रैंकिंग हो। हालांकि पहले सीमैट के बेसिस पे ही MBA में Admission होता था, लेकिन बाद में फॉर्म जो है लेट हुआ था, फॉर्म जो है सीमैट का निकल चुका था और इसकी नोटिफिकेशन लेट आई थी, तो UPCET के थ्रू इस बार जो है अलाउ किया गया है। नेक्स्ट टाइम ये हो सकता है कि सिर्फ सीमैट की रैंकिंग ही यूज़ की जाएगी MBA फर्स्ट ईयर में Admission के लिए। वहीं पे बी आर्किटेक्चर के फर्स्ट ईयर में नाटा NATA 2021 का एग्जामिनेशन की रैंकिंग होगी। वहीं पे बीटेक बी फार्मा और के लेटरल एंट्री सेकंड ईयर में बात करें, यानी कि अगर आप बीटेक सेकंड ईयर और बी फार्मा के सेकंड ईयर में लेटरल एंट्री के थ्रू Admission चाहते हैं तो आपको UPCET 2021 की एग्जामिनेशन में अपेयर होना होगा, उसकी रैंकिंग आपके पास होनी चाहिए। तो डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज में आपके पास इन एग्जामिनेशन की रैंकिंग होनी चाहिए, यानी कि जेईई मेंस की रैंकिंग बीटेक फर्स्ट ईयर के लिए, बाकी MBA के लिए सीमैट की रैंकिंग होनी चाहिए और बी आर्किटेक्चर के लिए नाटा की रैंकिंग होनी चाहिए। बाकी सभी कोर्सेज के लिए UPCET 2021 की रैंकिंग आपके पास होनी चाहिए। तो आप AKTU की counseling में अपीयर हो सकते हैं, जो कि 16 सितंबर से स्टार्ट होना शेड्यूल है। तो AKTU की counseling कब से शुरू होगी, कब फर्स्ट राउंड होगा, कब सेकंड राउंड होगा, कब थर्ड राउंड होगा, कौन कौन सी एक्टिविटीज़ परफॉर्म करनी होगी, वो सारे के ऊपर जो पूरा डिटेल्स वीडियो बनाया हुआ है, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से देख सकते हैं पूरी counseling गाइडलाइन के बारे में डेट्स के साथ। तो wish you all the best, keep watching.